IDFC First Bank और IDFC जैसे कि कुछ दिन पहले आपने देखा रहेगा IDFC जो है IDFC First Bank में उनका stake बरहाने के लिए कुछ amount दिया था और IDFC First Bank ने उसको एप्रूब करने के बाद IDFC First Bank में उसका stake बरहा लिया है उसके बाद अगर देखते हैं तो IDFC First Bank में थोड़ा बहुत तेजी बनता हुआ दिख रहा है तो अभी यहाँ पर IDFC First Bank और IDFC का जो merger है उसको लेके एक अपडेट दिटी को मिल रहा है जो कहा जा रहा है कि बहुत ही जल्दी complete हो जाएगा उसके चलते स्टॉक में भी बहुत जादा तेजी देखते को मिल रहा है आप देखते हैं कि IDFC First Bank का प्राइबिट सेक्टर लेंडर है तो IDFC Limited और IDFC First Bank का जो merger है कहा जा रहा है कि इस financial year में जो है complete हो जाएगा और इसी के चलते IDFC First Bank में बहुत जबर्दस तेजी बनता हुआ दिख रहा है दोस्तों IDFC के और से आप देख सेते हैं कि क्या कहा जा रहा है IDFC said that it has completed all stages of corporate simplifications it added that the next step for company is the MLEG emission with IDFC First Bank IDFC ने ये कहा है जो IDFC First Bank का parent company है कहा है कि जो भी इसके पास बोल से थे कि जो भी approvals था march करने के लिए IDFC First Bank के साथ सब कुछ इन लोगों ने complete कर दिया भी next step ही है कि march किया जल से जल IDFC First Bank के साथ we wish to inform you that all the stages of corporate simplification have now been completed तो जितने भी stages थे इन लोगो एप्रोबर लेने का जैसे कि कोई भी company जब merge होता है अभी IDFC का भी share का price देखते तो उसमें भी जबर्दस तेजी बनता हुआ दिख रहे हैं लगबगे share जो है 78 रुपिस के आसपस पहुच गया IDFC का तो जितने भी process था merge करने के लिए IDFC First Bank के साथ वो बता जारी का almost they have now been completed all the process तो इसके चलते share में IDFC First Bank के share में तेजी बन रहा है और एक बहुत बड़ा update है दोस्तों जहां पर अगर देखेंगे तो IDFC First Bank जो है एक बहुत ही बढ़िया company जो बैंक है बोल सकते और the board has appointed Axis Capital Limited for issuance of fairness opinion on the share exchange ratio with respect to the merger with IDFC First Bank Limited तो यहाँ पर board जो है Axis Capital के यहाँ पर हायर किया है और वही बात करते है ICCA Direct का आप देखें आप कहा जा रहा है ICCA Direct के रहा है IDFC First Bank stock to perform stock to outperform in near term तो ICCA Direct का मानना है कि यह जो IDFC First Bank के इसका stock जो है near term मतलब बहुत जल्दी अगर देखते आगे चलके IDFC First Bank में एक जबर्दस तेजी बन सकता outperform प्रवास कर देखें आप देखें है जबर्दीट इसके जबर्दीफी बन सकता कर दाथ आपादीब इसक्ता कर दो जो जबर्स्टीब देगे बन सकता कि अधरें देखें है